हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और अपने चैनल Cook with Monika में आप सबका वेलकम करती हूं। तो आज संडे है और संडे की एक स्पेशलिटी हमेशा रहती है। तो आज मैं बना रही एक खास हलवा, क्योंकि बारिशें लगी हुई हैं और बच्चे आना कानी करते हैं खाना खाने में। तो एक हलवा मैं देखिए आपको मैं बताती हूँ मेरे पास क्या क्या है, आपको अच्छे से इंग्रेडिएंट्स बताऊंगी। अभी मैंने तैयारी करके रखी हुई है, लेकिन इस हलवे की खासियत ये है कि मैं इसमें ये टूटी फ्रूटी ऐड करती हूँ, जो कि बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, कलरफुल बनता है हलवा और बहुत टेस्टी भी होती है, हेल्दी भी रहती है। साथ में नट्स ऐड करेंगे, चार तरह के आटे हैं और फटाफट से हलवा बना रही हूँ मैं और आपसे शेयर करूँगी। तो ये हलवा दोस्तों बनाना शुरू करते हैं। आपको मैं डिटेल में भी बताऊंगी मैं क्या क्या यूज़ कर रही हूँ। संडे का दिन हो या कोई और त्यौहार का दिन हो, छुट्टी का दिन हो और आप कुछ खास बनाना चाहती हैं तो ये जो हलवा मैंने बनाया ना, प्लीज़ आप भी बनाइएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
हलवा बना रहे हैं दोस्तों, ये मिला जुला हलवा है। इसमें हम चार तरह के आटे इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि बेसन ले रहे हैं, एक बड़ा चम्मच बेसन है, एक बड़ा चम्मच हम गेहूं का आटा ले रहे हैं जो आप नॉर्मल रोटी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उतनी क्वांटिटी यानी एक बड़ा चम्मच हम ले रहे हैं रिफाइंड फ्लावर यानी कि मैदा, और उतनी ही सूजी ले रहे हैं, एक बड़ा चम्मच सूजी। तो चार तरह के आटे हैं यानी कि सूजी, मैदा, आटा, बेसन और सारे ही एक एक बड़ा चम्मच हैं। चीनी चाहिए होगी चार बड़े चम्मच बहुत रहेगी, जितना आटा उतनी चीनी। जब भी हलवा बनाएं तो इस रेशो को याद रखें। तो चार बड़े चम्मच हम चीनी इस्तेमाल करेंगे। पानी चाहिए होगा दोस्तों, एक बड़ा चम्मच के लिए एक cup पानी लेते हैं तो चार cup हम पानी ले रहे हैं। आप नाप कर चीज़ें लेंगे तो हलवा बहुत अच्छा बनता है, टेस्टी बनता है और जो हलवे की कंसिस्टेंसी रहती है जैसी होनी चाहिए हलवे जैसी वैसी ही बनेगी। हलवा बनाने के लिए दोस्तों घी का बहुत बड़ा रोल रहता है, तो घी अगर कम रहता है तो हलवा स्वाद नहीं बनता, घी ज़्यादा रहता है तो हलवे में घी बहुत दिखता है तो अच्छा नहीं रहता। तो चार बड़े चम्मच हम घी लेंगे। ड्राई फ्रूट्स अपनी पसंद का लें, मैं थोड़े छुआरे ले रही हूँ, साथ में है किशमिश, सूखा नारियल, बादाम और काजू। आप अपनी पसंद से एक या दो नट्स भी ऐड कर सकते हैं। खुशबू के लिए इलायची ऐड करें, छोटी वाली, इसे कूट कर ऐड करेंगे। टूटी फ्रूटी ऐड करें, कलरफुल लगेगा, स्वाद भी लगेगा। थोड़ा सा पीला रंग ताकि बहुत ही अच्छा रंग आए हमारे हलवे का, येलो, तो yellow colour food colour. Kewra essence optional है, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। आप इस नहीं है तो खाली इलायची से काम चला लें, और पीला रंग नहीं है तो भी आप स्किप कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले हलवा बनाने के लिए उन्हें भारी तले की कढ़ाई ली है, बड़ी कढ़ाई लें, उसमें आप घी डालें चार बड़े चम्मच। जितना आटा होता है उतना ही घी इस्तेमाल करना चाहिए जब भी हलवा बनाएं। तो चार बड़े चम्मच देसी घी लिया, आप डालडा घी भी ले सकते हैं, आप इसे ऑयल में भी बना सकते हैं। अब घी हल्का हल्का गर्म हो रहा है, आंच को मैंने अभी कम रखा हुआ है, कम आंच ही रखेंगे। इसमें चारों आटे जो हमारे हैं, बेसन, मैदा, सूजी और गेहूं का आटा है, वो हम ऐड कर रहे हैं। और कम आंच पर सभी चीज़ों को हम भूनेंगे जब तक अच्छे से भुनाई ना हो जाए। हलवा पकाने के लिए भूनने में हमें थोड़ी पेशेंस चाहिए, तेज़ आंच पर भूनने से हलवे का जो है स्वाद उतना नहीं आता, भुनाई अच्छी नहीं होती, कहीं से कच्चा और कहीं से जला हुआ लगता है। तो कम आंच पर भून लें। तो देखिए मैं अच्छे से कम आंच पर हलवे के लिए जो मैंने घी और आटा मिक्स किया है भून रही हूँ। आप देख रहे हैं इस तरह से कंसिस्टेंसी दिखनी चाहिए जब आप भूनें तो थोड़ा पतला पतला ही दिखना चाहिए। अगर सूखा और ड्राई रहता है मिक्सचर हलवे का तो हलवा उतना स्वाद नहीं लगता। तो मैं इसे अब अच्छे से कम आंच पर भूनूंगी। और दूसरी तरफ दोस्तों मैंने एक पतीले में पानी चढ़ाया हुआ है।
जिसमें हम चीनी का सिरप बनाएँगे। तो देखिए, आँच मैं आपको दिखा रही हूँ कम है और हमारी हलवे की भुनाई हो रही है, उसमें हल्की हल्की झाग आ रही है। तो इसे अभी लग रहा है कि हलवा हमारा जो आटा है वो कच्चा है। तो इसे अभी हम कम आँच पर अच्छे से भूनेंगे और जो मैंने पतीली पानी की चढ़ाई हुई है, इसमें मैंने चार कप या चार कटोरी पानी लिया है और इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ चार बड़े चम्मच। अगर आपको तेज़ और मीठा चाहिए तो थोड़ी और ऐड कर सकते हैं। अब इसमें मिक्स ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ, जिसमें सूखा नारियल भी है, आपको नहीं पसंद तो ना ऐड करें, आप खाली काजू बादाम के साथ बना लें। इलायची भी साथ में ऐड कर देते हैं, लेकिन आप साथ साथ कड़छी चलाकर हलवे को भी भूनते रहें, नहीं तो वो जल जाता है एक तरफ से। अब हम इसे पकाएंगे नहीं दोस्तों, जो हम ये चाशनी बना रहे हैं इसे बस जैसे चीनी मिक्स होगी, चीनी घुलेगी, गैस को हम बंद कर देंगे। देखिए पानी में उबाल आने लगा है, चीनी अच्छे से घुल गई है, गैस को बंद कर देते हैं। हमारा अभी हलवे के लिए हमने सिरप बना लिया है और अब मैं इसमें केवड़ा एसेंस ऐड कर रही हूँ। दोस्तों केवड़ा एसेंस मैंने पहले ही कटोरी में कुछ बूंदें निकाली, दो से तीन बूंदें काफ़ी रहेंगी। और साथ ही पीला रंग मैंने थोड़ा सा पानी में ऐड करा है और वो घोल कर मिक्स कर दिया है। अच्छे से मिक्स करें। तो देखिए बातों बातों में हलवा भी अच्छे से भुन गया। भुनने की पहचान ये है, एक तो रंग अच्छा गाढ़ा हो जाता है, दूसरा देखिए घी ऊपर आ जाता है और आटा नीचे बैठ जाता है और जो झाग बन रही थी वो भी गायब हो जाती है। जब घी ऊपर आ जाए, आटा नीचे बैठ जाए तो मतलब भुनाई हो गई है। दोस्तों अब हम क्या करेंगे, अब इसमें हम वो जो हमने चाशनी बनाई ऐड करेंगे। अब आप छींटे आप पर ना पड़े तो आप एक कॉर्नर में सारी चाशनी पोर कर दें, क्योंकि हमने सब चीज़ें नाप कर पहले से ही रखी हैं, तो आप साथ में ही इकट्ठा ही सब चीज़ों को ऐड कर दें और ये ना सोचें लम्स आएंगे। आप एक कोने में सारी चाशनी ऐड करें हलवा बनाने के लिए और कम आंच पर एक हाथ से बर्तन को पकड़ें और दूसरे हाथ से आप इस तरह से कड़छी चलाते हुए अच्छे से हलवे को मिक्स करना शुरू कर दें ताकि लम्स ना बने। तो देखिए मैं अभी कम आंच मैंने रखी हुई है, कम आंच पर मैं अच्छे से कड़छी से सभी चीज़ों को मिक्स कर रही हूँ और बहुत अच्छे से अब हम इसे भूनेंगे। तो पहले आप पहले मिक्स कर लें ताकि हमारे हलवा थिक होने लगे। तो देखिए हलवे का रंग बहुत सुंदर आया और मैंने इसे अच्छे से कड़छी से मिक्स कर लिया। और अब मैं इसे, क्योंकि नॉन स्टिक पैन है तो मैं इसे वुडन स्पैचुला से मिक्स करूँगी। और अब हमने आंच को दोस्तों तेज़ कर देना है और तेज़ आंच पर पाँच मिनट तक अच्छे से हलवे को भूनना है, क्योंकि आटे और मैदे का besan ka halwa है तो इसे दोस्तों बाद में भी तेज़ आंच पर भूनना बहुत ज़रूरी है ताकि घी अच्छे से हलवा छोड़ दे और बहुत ही अच्छा लगे खाने में। हलवा हमारा भुन गया है, देखिए किनारों पर घी भी आ गया है। और मैं इसमें टूटी फ्रूटी ऐड कर रही हूँ। दोस्तों टूटी फ्रूटी ऐड करें, लेकिन सबसे लास्ट में जब हलवा पक जाए और हलवा अच्छे से घी छोड़ दे तो दो से चार मिनट भूनेंगे तो हलवा घी छोड़ देगा तेज़ आंच पर। तो देखिए कितने अच्छे से हमारा हलवा भुन रहा है और मैंने इसमें जैसे ही टूटी फ्रूटी ऐड की है तो इसका कलर और सुंदर हो गया है, देखने में और ज़्यादा टेम्पटिंग और अच्छा लग रहा है। तो देखिए हलवा हमारा बहुत अच्छे से मैंने भून लिया है, बनकर रेडी है और भुनाई बहुत अच्छे से हो गई है। तो हमारा हलवा बनकर रेडी हो गया दोस्तों। संडे स्पेशल हमारी ट्रीट जो है बिल्कुल बनकर रेडी है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। आप देख सकते हैं भूनने के बाद इसके रंग में कितना अच्छा और भी ज़्यादा आ गया और कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी हो गई है।
तो लीजिए, हमारा हलवा तो हो गया रेडी। आप देख सकते हैं कितना अच्छा हलवा बना है, कलर कितना सुंदर है। और आप किसी को कहेंगे मूंग दाल का हलवा है तो मान जाएँगे। वैसे मूंग दाल के हलवे से बहुत ज़्यादा Lazeez है, आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन हलवा है। मैं अपनी तारीफ खुद नहीं कर रही हूँ, ये वाकई में हलवा सबको पसंद आता है और मैं जिसको भी हलवा खिलाती हूँ रेसिपी ज़रूर मांगते हैं। और ये मेरी अपनी रेसिपी है। एक बार सूजी कम हो गई तो मैंने बेसन डाल दिया, आटा डाल दिया, मैदा डाल दिया, तो मिक्स होके बहुत अच्छा हलवा बन गया। तो अभी हलवा बन के रेडी है और हैवी भी है, लेकिन खाना तो पड़ेगा ना। बहुत अच्छा है। केवड़ा ऐड किया, इलायची ऐड किया है, बहुत अच्छा स्वाद आ रहा है। आपको जुकाम है, ठंड लगी हुई है, नाक बंद है, बारिशों में ऐसा अक्सर होता है ना, तो गरम गरम हलवा बना के क्यों नहीं खाते? देखिए, घी से बनी चीज़ें लोग खाने में परहेज करते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हमें खानी चाहिए जो कि हमारी बॉडी मतलब अच्छी रहती है हमारे शरीर के लिए। हम्म। तो दोस्तों, इस उम्मीद के साथ कि आप ये रेसिपी हलवे की ज़रूर बनाएँगे और शेयर करेंगे, कि मेरे को ज़रूर बताएँगे कमेंट करके। हाँ, कोई भी रेसिपी बनाए मुझे उसकी फ़ोटो क्लिक करके भेजा करें, मैं आपसे अपनी कम्युनिटी में या अपने फेसबुक पेज में ज़रूर मैं फोटोज आपकी शेयर करूंगी। तो दोस्तों, फिर मिलूंगी आपसे नई रेसिपी के साथ। कोई हलवा या पूड़ी जो बनाना चाहते हैं बनाइए, इस हलवे के साथ खाइए, यूं ही खाइए चाय के साथ। आपसे फिर मिलूंगी, तब तक अपना ख्याल रखिए, सेहतमंद रहिए और अच्छे अच्छे खाना बना के खाइए और खुद खिलाइए, सबको खिलाइए। हम्म, बहुत अच्छा।